Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magical life motivation चैनल में। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। आज इस candle wax reading में हम जानने की कोशिश करेंगे आपकी लव लाइफ में क्या चेंज आने वाला है, आपके पर्सन की current feelings, डीप इमोशंस क्या है, क्या सोच रहे हैं वो, और उनका नेक्स्ट एक्शन आने वाले दिनों में क्या हो सकता है, आपके रिश्ते में ओवरऑल क्या बदलाव आए आने वाला है, ये जानने की कोशिश करेंगे। फ्यूचर एनर्जी और प्रेजेंट एनर्जी भी चेक करेंगे। ये रीडिंग आप अपने बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड के लिए देख सकते हैं, अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए। सिंगल और मैरिड दोनों के लिए रीडिंग होता है और टाइमलेस रीडिंग होता है। जब भी इस वीडियो को देखेंगे आपकी सिचुएशन के साथ मैच करेगा। सब कुछ अपने ऊपर मत लीजिए, जो भी रेजोनेट होता है वही लीजिए, क्योंकि जनरल रीडिंग है और सभी राशि वालों के लिए ये रीडिंग होता है। लेकिन फिर भी अगर आपको कुछ डाउट्स हैं, अगर आप जानना चाहते हैं डिटेल में अपनी लाइफ के बारे में, चाहे वो लव लाइफ है या जॉब है, करियर है, हेल्थ है, फैमिली इश्यूज है, मैरिड लाइफ है, कुछ परेशानी है, या अपने बच्चों के बारे में जानना चाहते हैं, तो फिर आप मुझसे personal reading भी बुक करके बात कर सकते हैं। मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर है, जहां पर सिर्फ और सिर्फ आपको व्हाट्सएप मुझे करना है और वो पेड रीडिंग होता है, फ्री नहीं होता है। तो जल्दी से अपने पार्टनर को याद कीजिएगा, उनकी तस्वीर देख सकते हैं, उनका चेहरा याद कर सकते हैं। कैंडल के फ्लेम के ऊपर फोकस करके अपने पार्टनर का चेहरा याद कीजिए, उनके साथ बिताया हुआ वक्त याद कीजिए और उनका नाम लीजिए, ताकि उनकी एनर्जी यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो सके इस candle wax reading में। क्योंकि जब आप कनेक्शन बनाते हैं, उनको याद करते हैं, तो आपके साथ उनकी एनर्जी जुड़ जाती है। एंजल्स मुझे प्लीज गाइड करें, एंजल्स मुझे प्लीज हेल्प करें, मुझे बताएं जितने भी व्यूवर्स अभी इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं, उनके पर्सन, उनके पार्टनर की आज क्या है करंट थॉट्स, करंट एनर्जी और फ्यूचर एनर्जी क्या हो सकती है। third party सिचुएशन अभी भी आपकी जिंदगी में शायद हो सकती है। अब ये third party सिचुएशन जो है ना, वो हो सकता है कि आप हस्बैंड वाइफ हैं और कोई बीच में आया है तो third party वो आने वाला थर्ड पर्सन हो सकता है। अगर आप मैरिड पर्सन से प्यार करते हैं तो आप third party हो गए, क्योंकि वो किसी और के थे पहले से ही, लेकिन आप उनसे प्यार करने लगे हो तो आप third party है, चाहे मेल है या फीमेल, दोनों के लिए सेम रीडिंग है। तो यहाँ पर third party सिचुएशन, तीन लोग जुड़े हुए हैं रिश्ते में और आपके पार्टनर क्या कंफ्यूजन मुझे दिखाई देता है। मतलब इनके समझ में नहीं आता कि इनको क्या करना चाहिए। प्यार तो दोनों से है, या अगर आप जैसे कि जिंदगी के मोड़ पर आपको प्यार किसी से भी हो सकता है, लेकिन फिर भी मैं आपको ये कहना चाहूंगा कि एक ही इंसान आपके जिंदगी में हो सकता है जिससे आप दिल में आपकी स्पेशल जगह होती है। और मुझे ये लगता है कि आपके दिल में इस पर्सन के लिए स्पेशल जगह है, चाहे ये पर्सन बिल्कुल सिंगल है, आप दोनों सिंगल हैं, या आप सिंगल हैं या पर्सन मैरिड है, तो भी मुझे लगता है कि ये सबसे स्पेशल है आपके लिए। और पार्टनर को पता है, पार्टनर, आपके पार्टनर को ये पता है, वो फील भी कर पाते हैं कि आप उनको कितना चाहते हो। भले वो नहीं एक्सप्रेस करते या नहीं बताते कि मुझे मालूम है कि तुम मुझसे प्यार करते हो, नहीं बताते, वो फीलिंग्स एक्सप्रेस नहीं कर पाते। एस लेटर बहुत ही स्ट्रांगली उठकर आया है और पांच नंबर यहाँ पर मुझे दिखाई देता है। पांच बर्थ डेट हो सकती है आपकी, तेईस बर्थ डेट हो सकती है, चौदह भी बर्थ डेट आपकी आपके पार्टनर की हो सकती है। तो इस रिश्ते में कंफ्यूजन बहुत ज्यादा है, पार्टनर की तरफ से ज्यादा कंफ्यूजन दिखाई देता है कि इनको मतलब फैसला नहीं ले पा रहे कि आपकी तरफ जाएं या ना जाएं, रिश्ते को रखें या खत्म करें, इस टाइप का कंफ्यूजन आपकी तरफ से ये कंफ्यूजन दिखाई देता है कि आपको क्या और भी इंतजार करना चाहिए इस पर्सन का, या फिर आपको लेट गो करना चाहिए, क्योंकि ये इंसान आए, खुशी दिया और चले गए। तो कहीं ना कहीं दोनों तरफ से मुझे कंफ्यूजन दिखाई देता है। लेकिन आने वाला, आने वाले जो दिन है, आने वाला जो वक्त है ना, आपके लिए बहुत ही खूबसूरत हो सकता है। यहाँ पर किसी का घर बनते हुए नजर आता है, किसी की शादी होते हुए नजर आता है, किसी का रीयूनियन होते हुए भी नजर आता है। रीयूनियन होने के चांसेस बहुत ज्यादा है, क्योंकि यहाँ पर पार्टनर की एनर्जी की बात अगर आज करें तो वो आपके बिना नहीं रह सकते। भले वो आपको अवॉइड करते हैं अभी, भले वो आपके कॉल मैसेजेस का रिप्लाई बिल्कुल नहीं देते हैं, ये पर्सन जब भी आपसे बात करते हैं, हो सकता है कि डेली बात नहीं होती है, लेकिन जब भी बात होती है ये पर्सन अच्छे से पेश आते हैं आपके साथ, और फिर वो ब्लॉक करते हैं, फिर वो आपको इग्नोर करते हैं। लेकिन जब फिर से उनका मन करता है आपके साथ बात करने का तो बहुत ही अच्छी बात, तो आपकी समझ में नहीं आता कि इंसान अच्छा तो है, मतलब अच्छी तो सोच रही है या सोच रहा है, अच्छे से बात करते, लेकिन ऐसी कौन सी बात है जो इस पर्सन को मेरे से दूर रहने पर मजबूर कर रही है या मेरे से दूर कर रही है। ये आपका टेंशन मुझे यहाँ पर स्ट्रांगली नजर आता है। यहाँ पर जो राशियां उठकर आई हैं, ये राशि आपकी हो सकती है या फिर आपके पार्टनर की हो सकती है, क्योंकि दोनों इस रिश्ते से जुड़े हो तो दोनों की राशियां यहाँ पर रिफ्लेक्ट होंगी। सबसे पहले जो है वह है सिंह राशि यानी कि लीवो राशि, उसे उसके बाद एक्वेरियस कुंभ राशि, उसके बाद एरीज मेष राशि, नेक्स्ट राशि यहाँ पर है कैंसर कर्क राशि, स्कॉर्पियो वृश्चिक राशि, लिब्रा है यहाँ पर लीवो राशि, सॉरी तुला राशि, और वर्गो कन्या राशि, ये कुछ राशियां मुझे यहाँ पर फील हो रही है, दिखाई देती है, और कुछ होंगी तो आगे देख लेंगे। नंबर सिक्स, नंबर फाइव बहुत ही स्ट्रांगली रिफ्लेक्ट हो रहा है आज। नंबर नाइन भी यहाँ पर है। ये आपकी बर्थ डेट्स हो सकती है, नौ हो सकती है बर्थ डेट आपकी, छः हो सकती है, पाँच हो सकती है, या फिर आपके पार्टनर की। मुझे यहाँ पर ये लगता है कि आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं आजकल, बहुत ही स्ट्रांगली मैनिफेस्ट कर रहे हैं इस पा-, पार्टनर को। और अभी जो पोर्टल आ रहा है, शायद आपका यही सपना है कि इस पोर्टल के दौरान आपको अपने पार्टनर, एक तो वो आपकी ज़िंदगी में आए, आपको एक्सेप्ट करे, या पहले जैसा आप दोनों का रिश्ता हो, ये आपका सपना मुझे यहाँ पर फील होता है। नंबर टू यहाँ पर स्ट्रांगली रिफ्लेक्ट हो रहा है, नंबर दो। तो मुझे ये, अ, दो नंबर ये कहने की कोशिश कर रहा है, जैसे कि अभी पूर्णिमा जो आएगी, फुल मून की एनर्जी, ये भी आपकी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ बदलाव लेकर आएगी। बहुत ही मुझे लगता है ना कि हंसता मुस्कुराता कपल मुझे दिखाई दे रहा है, यानी कि आपकी जोड़ी मुझे लगता है खुशियों से भर जाएगी, आपकी ज़िंदगी में खुशियां लौट कर आ रही है। ये जो बुरा वक्त रहा है, या no contact situation, minimum contact situation, या आप दोनों को किसी ने सेपरेट किया या खुद ही सेपरेट होने का फैसला लिया आपने या आपके पार्टनर ने, ये वक्त बहुत ही बुरा रहा है दोनों के लिए। दोनों के समझ में नहीं आया उस वक्त कि आपको क्या करना चाहिए, बस आपको सेपरेट होना था और सेपरेट हो गए। लेकिन यहाँ पर मुझे दोनों की फीलिंग्स पॉजिटिव लगती है, जैसे कि दोनों चाहते हैं ये रिश्ता फिर से जुड़े, ऐसा नहीं कि एक साइड से है। no contact सिचुएशन भले आपका अभी चल रहा है, लेकिन आपके पार्टनर चाहते हैं कि आपके साथ रियूनियन हो, आपके पार्टनर चाहते हैं कि फिर से दोनों का रिश्ता सही हो। यही मुझे यहाँ पर स्ट्रांगली फील होता है। पार्टनर के थॉट्स ऐसे हैं ना जैसे कि इनको आना है आपकी तरफ, लेकिन फिर वो पीछे हट जाते हैं कि अभी नहीं, बाद में देख लेंगे, इस टाइप के थॉट्स हैं। मतलब ये बहुत ज़्यादा एंग्शियस हो जाते हैं, मतलब इनको हर चीज़ आपके बारे में जाननी है कि आपकी ज़िंदगी में क्या हो रहा है, आप खुश हो या आप अभी भी उनका इंतज़ार कर रहे हो, ये चीज़ें उनको जाननी है। यहाँ पर ब्लॉक सिचुएशन भी दिखाई देता है, जैसे कि रास्ता ब्लॉक है या किसी ने फ़ोन पर ब्लॉक किया है, आपने उनको किया, उन्होंने आपको किया है, तो वो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ब्लॉक सिचुएशन हटेगा, क्योंकि पर्सन को कांटेक्ट में आने का है। तो ब्लॉक सिचुएशन में आप कांटेक्ट में नहीं आ सकते जब तक अनब्लॉक नहीं करते ना, क्योंकि इस उस इंसान को आप अगर अनब्लॉक करते हैं तो एटलीस्ट वो इंसान आपका स्टेटस तो देखेगा, डीपी देखेगा, कुछ तो देखेगा, देखेगी, तो आपको पता चलेगा कि ये पर्सन आपके ऊपर नजर रखे हुए हैं। लेकिन जब आप ब्लॉक करते हैं तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा।
यहाँ पर हार्ट का सिंबल मुझे यही कहने की कोशिश करता है कि इस पर्सन के लिए जितना आपका दिल धड़कता है उतना उस पर्सन का भी आपके लिए दिल धड़कता है। ये सोलमेट कनेक्शन मुझे दिखाई देता है। यहाँ पर कोई चश्मा, चश्मिश मुझे एनर्जी लगती है, कोई चश्मिश है आप या आपके पार्टनर। और एक बर्ड का सिंबल, बर्ड से ज्यादा पीकॉक का सिंबल बना हुआ है। यहाँ पर पीकॉक का सिंबल बना हुआ है जो कि पॉजिटिविटी को दर्शाता है और आपकी उम्मीद को भी बता रहा है, आपके मैनिफेस्टेशन के बारे में बता रहा है कि आपका मैनिफेस्टेशन काम कर रहा है, आपकी एनर्जी पर्सन के साथ कनेक्ट हो रही है, उनको याद दिला रही है आपके बारे में। और ये पर्सन मुझे लगता है कि पीकॉक का सिंबल यही कहता है कि फ्यूचर आगे अच्छा है, वक्त आगे अच्छा रहेगा, एक दूसरे के साथ रिश्ता आप निभाएंगे जरूर। अभी दूरियां हैं तो ये जो दूरियां है ना, कुछ ना कुछ सिखा कर ही जाएगी आपको भी, आपके पार्टनर को भी, और आप एक अच्छी तरीके से आगे रिश्ते में मूव ऑन करेंगे दोनों साथ में। यहाँ पर मुझे लगता है कि पास्ट को लेकर बहुत ज्यादा परेशान है आपके पार्टनर, आपके बीच झगड़े हुए हैं, आपके बीच लड़ाई हुई है, किसी चीज को लेकर मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, इस पर्सन को किसी ने कुछ गलत बताया आपके बारे में और उनको क्लैरिटी नहीं मिली है, तो वो चीज को लेकर ना ये पर्सन अभी भी बैठे हैं, क्योंकि पास्ट इनको बहुत ही ज्यादा सता रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्लैक ड्रॉप्स गिर रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्लैक ड्रॉप्स ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि जो पास्ट था आप दोनों का वो बुरा था, यानी कि जब आप एक दूसरे से दूर हुए, खफा हुए या अलग हुए, वो जो टाइम था दोनों के लिए कहीं ना कहीं डी अटैचमेंट टाइम बहुत बुरा रहा है। आप नहीं, आपने नहीं सोचा था कि पर्सन आपको छोड़कर ही जाएंगे। दूर जाना या फिर रुसना या फिर गुस्सा करना, नाराज होना, ये तो नॉर्मल चीजें हैं और ह्यूमन इमोशंस हैं, वो तो समझ सकते हैं। लेकिन हमेशा के लिए आपसे दूर जाएंगे और आपको ब्लॉक करेंगे, ये कोई सीरियस कंडीशन मुझे यहाँ पर लगता है जो कि आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था। यहाँ पर हिरन का भी सिंबल मुझे दिखाई देता है, जैसे कि हिरन होता है ना, बहुत फास्ट दौड़ता है, उसके मूवमेंट बहुत फास्ट होता है और उसकी नजर हर तरफ होती है। तो मुझे ये कहने की कोशिश करता है जैसे कि स्पाई कैमरा की तरह आपके पर्सन की आंखें हैं आपके ऊपर कि आप क्या सोच रहे हो, आपकी एक्टिविटी क्या है, आप कहाँ जॉब कर रहे हो, किसके साथ टाइम स्पेंड करते हो, या फिर आपकी लाइफ में क्या चल रहा है। हो सकता है किसी के थ्रू ये जानने की कोशिश कर रहे हैं। हो सकता है कि आपकी, आप नहीं जानते लेकिन ये किसी और से कांटेक्ट में है, जैसे कि आपके फ्रेंड से कांटेक्ट में है, आपके कलीग से कांटेक्ट में है, आपके भाई बहन से कांटेक्ट में है, सिर्फ और सिर्फ जानने के लिए कि आपकी लाइफ में क्या हो रहा है और आपका मूड कैसा है। वो उनको मतलब वो एंक्शियसनेस मुझे दिखाई देता है, बहुत ज्यादा ये जानना चाहते हैं कि आपकी लाइफ में क्या हो रहा है।
यहाँ पर एक व्हील ऑफ फॉर्चून जैसी एनर्जी भी बनी है और जैसे मैंने कहा कि हिरन की एनर्जी है तो वो भी मुझे दिखाई देती है। और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि पर्सन का जो डिसीजन है ना वो उनको बहुत ज़्यादा सता रहा है, क्योंकि जो इन्होंने डिसीजन लिया आपका साथ छोड़ने का, आपके साथ ब्रेकअप करने का, वो गलत था। और जब आप गलती करते हैं ना तो आज नहीं तो कल आपके सामने आपको खुद दिखाई देता है कि मैंने ये जो चीज़ें की हैं उसके जिम्मेदार मैं हूँ। तो आज उनकी फीलिंग्स ये है कि कहीं ना कहीं मान रहे हैं वो कि उनकी गलती हुई है। आपको धोखा देना तो इंटेंशन नहीं था उस पर्सन का, आपके पार्टनर का इंटेंशन ये नहीं था कि आपको धोखा देना है, आपको चीट करना है, लेकिन इनका ईगो, एटीट्यूड और प्राइड इनको कहीं ना कहीं पीछे खींच रहा है। क्योंकि जब आपको घमंड होता है किसी चीज को लेकर या आपका गुस्सा जब तेज होता है तो आप किसी को बर्दाश्त नहीं करते। और ये पर्सन को वही लगता है कि जब वो अकेले रहते हैं तो आपके बारे में सोचते हैं, और जब ये आपके पास रहते हैं, आपके साथ रहते हैं तो आपके साथ लड़ते हैं। ये उनका अजीब सा स्वभाव यहाँ पर मुझे फील होता है कि पर्सन आपको जाने भी नहीं देते और आपको अपनाते भी नहीं है। अजीब सी उलझन इस रिश्ते में मुझे फील होती है। लेकिन सच में ये पर्सन जब भी अकेले रहते हैं ना, आपको बहुत ज्यादा मिस करते हैं। इनको हर एक बात आपकी याद आती है और कुछ बातें ऐसी हैं ना जहां पर उनको हंसी भी आती है। एटलीस्ट ये पर्सन आपकी, आपको याद करके एटलीस्ट स्माइल आती है इस पर्सन के चेहरे पर कि आपका हो सकता है कि मजाक या स्वभाव है आपका, आपको जोक्स करना या मजाक करना या इनकी टांग खींचना आपको अच्छा लगता है, तो वो चीजें कहीं ना कहीं मिसिंग है इस पर्सन की जिंदगी में। क्योंकि ये पर्सन बहुत ज्यादा सीरियस रहते हैं। एक तो काम के ऊपर काम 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 करके फोकस्ड रहते हैं, या फिर गुस्सा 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 करते रहते हैं हर किसी के ऊपर, तो इनके समझ में नहीं आता है। तो ऐसे स्वभाव के लोग जो होते हैं ना, उनको रीडिंग लेना चाहिए, उनकी रेमेडी उनको ज़रूर करनी चाहिए, उनको दशा चेक करनी चाहिए और बहुत कुछ कर सकते हैं। अपने आप में चेंज आप खुद ही ला सकते हो। तो ये कहीं ना कहीं फोकस्ड इस पर्सन का अभी इस वक्त आपके ऊपर है, आपसे दूर है लेकिन फोकस या थॉट्स आपके बारे में ही चल रहे हैं इस पर्सन के। मुझे यहाँ पर क्यों लगता है पता नहीं कि आने वाला जो वक्त है या पोर्टल के बाद का वक्त है या दिवाली के बाद का जो वक्त है आपकी जिंदगी में पॉजिटिव होते हुए नजर आता है और कोई third party सिचुएशन अगर है तो निकल जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक स्टैचू जैसा फॉर्म हुआ है जो बहुत ही नेगेटिव वाइब्स दे रहा है, ऐसा पॉजिटिव नहीं लग रहा है मुझे। एक नेगेटिव इंसान जो कि दोनों को अलग कर रहा है, उस टाइप की फीलिंग्स मुझे आ रही। तो ये जो नेगेटिव पर्सन आपकी जिंदगी में अगर third party है, कोई थर्ड व्यक्ति, तीसरा इंसान कोई है जो चाहता है कि आप दोनों अलग हो और वो अंदर आप दोनों के बीच में घुसना चाहता है या चाहती है, तो वो दूर हो जाएगी।
क्योंकि जब आप नेगेटिव होते हो ना तो पॉजिटिव एनर्जी उसको खत्म ही करती है। तो अगर आप दोनों पॉजिटिव हैं या आपका दोनों का प्यार बहुत ही सीरियस है, दोनों का प्यार कमजोर नहीं है, तो कोई और आने की हिम्मत नहीं करेगा आप दोनों के बीच। तो third party सिचुएशन खत्म होने का वक्त अभी आ चुका है और ये मुझे यहाँ पर फील होता है। अगस्त बॉर्न हो सकते हैं आपके पार्टनर, स्ट्रांगली लगता है मुझे। अगस्त के आठ तारीख को बॉर्न है, ग्यारह तारीख या सत्रह तारीख को बॉर्न हो सकते हैं। नेक्स्ट मुझे जो लगता है मार्च बॉर्न हो सकते हैं, अप्रैल बॉर्न हो सकते हैं या फिर दिसंबर बॉर्न हो सकते हैं। दिसंबर की उन्नीस तारीख या दिसंबर की बारह तारीख या किसी भी महीने की बारह या उन्नीस तारीख को बॉर्न हो सकते हैं। वीरेश नाम मुझे यहाँ पर चैनल हो रहा है, वीरेश नाम मुझे यहाँ पर चैनल हो रहा है, पता नहीं किसका नाम है। यहाँ पर लेटर्स की बात करते हैं, कुछ लेटर्स जो मुझे आज यहाँ पर दिखाई देती हैं उसमें जी लेटर है, गोविंद नाम हो सकता है। उसके बाद मुझे यहाँ पर यू लेटर दिखाई देता है, उमेश नाम हो सकता है। पी लेटर है यहाँ पर, ओ लेटर यहाँ पर है, पी ओ। उसके बाद मुझे एम लेटर दिखाई देता है, एम लेटर से नाम हो सकता है, जैसे कि मनीषा नाम हो सकता है, मनीष नाम हो सकता है, मयूर नाम हो सकता है। पीकॉक का भी सिंबल बना था तो मयूर नाम स्ट्रांगली यहाँ पर आज इस रीडिंग में आ रहा है। नेक्स्ट जो लेटर मुझे दिखाई देता है वो है एन लेटर, नेत्रा नाम हो सकता है, नयन नाम हो सकता है, नयना नाम हो सकता है। नेक्स्ट जो नाम मुझे यहाँ पर या लेटर दिखाई देता है वो है बी लेटर, बलविंदर नाम हो सकता है, बी लेटर। ये कुछ लेटर्स यहाँ पर मुझे फील हो रही है। फ्यूचर एनर्जी की बात करते हैं कि पर्सन की तरफ से क्या एक्शन हो सकता है। मुझे यहाँ पर यह लगता है कि पर्सन ट्रैवल करना चाहते हैं। ट्रैवलिंग की एनर्जी फ्यूचर में मुझे आने वाले दिनों में, आने वाले महीने में नजर आती है कि ट्रैवलिंग की यहाँ पर एनर्जी है। अगर ये लॉन्ग डिस्टेंस है तो, या पर्सन आपको लेकर, मुझे ऐसा क्यों लगता है पता नहीं कि आपने कोई ट्रिप बुकिंग किया था और उसके बाद झगड़ा हो गया और आपको अभी ये कहीं ना कहीं ये टेंशन है कि ये पर्सन मान जाएंगे क्या साथ में जाने के लिए, क्योंकि बुकिंग तो हो चुका है, उसके बाद दोनों का झगड़ा हो चुका है, लेकिन दोनों साथ में जाते हुए नजर आते हैं मुझे, चाहे वो नेशनल ट्रिप है या इंटरनेशनल ट्रिप है, लेकिन कहीं पर आप घूमने जा सकते हैं साथ में, या फिर जहां पर आप घूमने जाएंगे ये पर्सन आपके सामने आ सकते हैं, या फिर एक ही सिटी में आप होकर कहीं ना कहीं मुझे पता नहीं कि आप भगवान आपको मिलाने की कोशिश करेगा। कहीं पर आप जाने वाले हैं या आपके पार्टनर और उस वक्त उनसे आप मिलेंगे या वो आपसे मिलेंगे जरूर। यूनिवर्स चाहता है कि आप दोनों को मिलाएं और इस बार वो सरप्राइजिंग मीट होगा, यानी कि मीटिंग आपकी ऐसी होगी ना कि आपने सोचा नहीं होगा कि आप कहीं पर जाएंगे और अचानक वो पर्सन भी वहीं पर भी होंगे, ऐसा कुछ होगा सिचुएशन। ज्यादा करके फिल्मी स्टाइल सिचुएशन मुझे लगता है, सरप्राइजिंग सिचुएशन हो सकता है। ये पर्सन को जैसे कि आपको भुलाना बहुत मुश्किल हो रहा है, ये पर्सन कंप्लीटली आपको भुला देना ये मुश्किल है, या ये आपको भुलाकर किसी और के साथ मूव ऑन करना ये भी not possible, not at all possible नहीं होगा आपके पार्टनर को। यहाँ पर लोटस का सिंबल भी मुझे फील होता है, जैसे कि पॉजिटिविटी आ रही है आपके रिश्ते में, कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी आ रही है। पर्सन आपको लेकर सीरियस हो रहे हैं, आपको लेकर इनका ये कहना है ना कि जो भी वक्त आपके साथ ये पर्सन ने स्पेंड किया है वो रिक्रिएट करना चाहते हैं वापस। उनको वो क्रेविंग है, उनको वो चाहत है उनकी कि मुझे वापस वो वक्त चाहिए, वापस आपको पाना चाहते हैं, अपनी जिंदगी में लाना चाहते हैं, आपके साथ रिश्ता ठीक करना चाहते हैं। आज उनकी एनर्जी अगर देखी जाए तो एक तो वो आप बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं आपको, और ऊपर से उनकी एनर्जी ये है कि इस रिश्ते को ठीक करना चाहते हैं। भले इस रिश्ते में उनको माफ़ी मांगनी पड़े, भले इस रिश्ते में उनको बहुत टाइम वेट करना पड़े, लेकिन ये पर्सन पता नहीं क्यों इनकी सोच आपके बारे में ही है कि रिश्ता ठीक करना है और इस रिश्ते को लेकर आगे जाना है। फ्यूचर में इनको मतलब फ्यूचर को लेकर सीरियस होते हुए नजर आते हैं। इनको ये लगता है ना कि जो भी हुआ है आप दोनों के बीच, अगर लड़ाई हुई है या आपने शक किया उनके ऊपर, उन्होंने शक किया आपके ऊपर, तो वो उनकी फीलिंग्स आज ऐसी है कि सब कुछ भुला कर क्या हम नई शुरुआत कर सकते हैं, क्या न्यू बिगनिंग कर सकते हैं। क्योंकि अभी ये पर्सन की सोच ऐसी है ना, इन आपके पर्सन ऐसे सोच रहे हैं कि उनके लिए आप इंपॉर्टेंट हो, ना कि दुनिया। दुनिया क्या सोचती है, उनके घर के लोग क्या सोचते हैं, आपके घर के लोग क्या सोचते हैं, आप दोनों के फ्रेंड्स क्या सोचते हैं, उनको कुछ भी लेना देना नहीं है। वो सिर्फ और सिर्फ अपनी दिल की बात सुनना चाहते हैं, ऐसी फीलिंग्स है। उनको अपनी दिल की करनी है जो कि पहले ही करनी थी लेकिन नहीं कर सके किसी के दबाव में आकर, हो सकता है third party. तो आज उनको अपनी जिंदगी अपनी तरीके से जीना है और उसके लिए वो कोशिश कर रहे हैं कि I want to live my life on my own terms. तो कहीं ना कहीं अपनी खुशी के बारे में, अपनी हैप्पीनेस के बारे में और आपके साथ रिलेशनशिप के बारे में सोच रहे हैं।
तो ये बहुत बहुत ही पॉजिटिव वक्त आ रहा है, वेट कर रहा है आपके लिए। अगर आप निराश है बहुत ज़्यादा, रिलेशनशिप टूटा है, पर्सन आपसे बात नहीं कर रहे, पार्टनर आपको अवॉइड कर रहे, इस रिश्ते को लेकर क्लैरिटी नहीं दे रहे, आपको लगता है कि आ, मुझे छोड़ा है क्योंकि कोई और उनकी ज़िंदगी में आया है, तो ये सब चीज़ों के सवालों के जवाब आपको ज़रूर मिलने वाले हैं आने वाले कुछ दिनों में। आजकल बटरफ्लाइज बहुत आते हैं, बटरफ्लाइज या एंजल विंग्स यहाँ पर मुझे दिखाई देता है। एंजल विंग, एंजल विंग्स ये कहना चाहते हैं ना, जैसे कि बैलेंस आपकी ज़िंदगी में आएगा, सोच समझ कर कदम उठाने वाले हैं आपके पार्टनर, और इनको वो गलती नहीं करनी है जो ऑलरेडी उन्होंने की है। उनको कुछ भी ऐसा नहीं करना है जिसकी वजह से आप हर्ट होंगे या फिर आप नाराज होंगे, दुखी होंगे। क्योंकि ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है ना कि जैसे मैंने कहा डिवाइन कनेक्शन है, सोलमेट कनेक्शन हो सकता है, और इनको तकलीफ होती है, ये पर्सन खुद आपको तकलीफ देते हैं या खुद अगर आपको नाराज करते हैं, खुद आपसे दूर चले जाते हैं, लेकिन इस पर्सन के माइंड में आपके बारे में सोच रहती है, आपको लेकर ये पर्सन चिंतित भी रहते हैं कि मेरी वजह से यार ऐसा हो गया, मेरी वजह से यार उसका दिल टूट गया, मेरी वजह से वो दुखी है, मेरे वजह से आज वो रोया, आज वो रोई। इस टाइप की सिचुएशन आपके पर्सन की लगती है। मतलब वो गलती खुद करते हैं और उसके बाद उनको पछतावा भी होता है कि मुझसे गलती हो गई। तो ये गलती नहीं करना चाहते, आगे जाकर इस रिश्ते में अपना हंड्रेड परसेंट देना चाहते हैं, आपके साथ एक हंसती मुस्कुराती लाइफ स्पेंड करना चाहते हैं, आपके साथ ये पर्सन दुनिया घूमना चाहते हैं, आपको वो हर खुशी देना चाहते हैं जिसके आप हकदार हो। यहाँ पर मुझे लगता है कि आपका चाइल्डहुड यानी कि बचपन बहुत ही बुरा रहा होगा, या फिर बचपन में ही पेरेंट्स नहीं रहे हैं आपके या आपके पार्टनर के। तो मुझे ये भी सोच ऐसा लगता है सोचते हुए आप या आपके पार्टनर कि उसका कोई नहीं है और मुझे उसका साथ देना चाहिए, मुझे उसको हर खुशी देनी चाहिए। इस टाइप की फीलिंग्स आपकी हो सकती है, आपके पार्टनर की, क्योंकि दोनों की एनर्जी यहाँ पर सिमिलर मुझे लगती है। इसलिए मैंने कहा कि सोलमेट कनेक्शन हो सकता है, क्योंकि जब सोलमेट कनेक्शन होता है ना तो एनर्जीज और थिंकिंग बहुत कुछ मिलता जुलता है, एक जैसा होता है। गुस्सा भी आता है तो दोनों को आता है, हंसी भी आती है तो दोनों को आती है, हैप्पी मूड रहता है तो दोनों का रहता है। उस टाइप का सिचुएशन, मतलब बहुत कुछ एक दूसरे को आप इक्वली कॉम्प्लीमेंट करते हैं।
तो इनको ऐसा लगता है ना, ये पर्सन को आपके ऐसा लगता है कि पैसा सब कुछ नहीं है, पैसे से हो सकता है कि पैसे के पीछे थे ये पर्सन, क्योंकि पेंटिकल्स की एनर्जी भी लगती है मुझे कहीं कहीं पर। तो पैसा सब कुछ नहीं है, अगर वो पैसा कमाते भी है लाखों में, करोड़ों में, और अगर प्यार नहीं है ज़िंदगी में या वो स्पेशल इंसान आपकी ज़िंदगी में नहीं है जिसके लिए आपने पैसे कमाए, तो उसका कुछ फिर फ़ायदा नहीं है, फिर वो लाइफ ही यूजलेस है, ऐसा उनको फील होता है। तो पर्सन आपके लिए आज तरस रहे हैं, आपके लिए तड़प रहे हैं, और जो इंसान अभी तक आपको अवॉइड कर रहे थे वो आज कहीं ना कहीं आपको लेकर सीरियस होते हुए नजर आते हैं। यानी कि आप नहीं तो कुछ भी नहीं, जो आप सोच रहे थे वैसा ही मुझे यहाँ पर नजर आता है। tarot कार्ड से हम चेकआउट करेंगे कुछ tarot कार्ड्स लेकर कि क्या एनर्जी आपके लिए आ रही है, देखने की कोशिश करेंगे। प्लीज पार्टनर को याद कीजिएगा। देखते हैं कि आने वाले दिनों में आपके लिए पर्सन की तरफ से क्या एक्शन होगा, पर्सन की सोच आज क्या है। अपने आप गिरे हैं कार्ड्स तो लेंगे हम। यहाँ पर जो है ईगो एटीट्यूड को दर्शा रहा है आपके पर्सन को, क्योंकि किंग ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है और ये प्यार है। कहीं ना कहीं ईगो एटीट्यूड अपना साइड में रखकर प्यार वाली बातें ये पर्सन करना चाहते हैं। यहाँ पर दोनों कार्ड्स ट्रैवलिंग को दर्शा रही है, जैसे कि सिक्स ऑफ वॉन्ड्स घोड़े पर बैठकर इंसान आ रहा है, ट्रैवल कर रहा है। यहाँ पर नाइट ऑफ पेंटिकल्स घोड़े पर बैठकर पर्सन आ रहा है। इस, इस पर्सन के साथ रिश्ता आपका बहुत पुराना है, एक दो महीने का रिश्ता नहीं है, एक दो साल पुराना या फिर बचपन का, कॉलेज का, इस टाइप का रिश्ता है। बहुत टाइम से आप दोनों एक दूसरे को जानते हो, कुछ सालों से जानते हो, कुछ सालों से आप रिलेशनशिप में हो, चाहे वो वर्क प्लेस पर आपका रिश्ता जुड़ गया, कॉलेज के टाइम आपको प्यार हो गया, या फिर आप कहीं घूमने गए थे वहां पर प्यार हो गया। ये पर्सन आपके नेबर हो सकते हैं, बचपन से आपके क्रश रहे होंगे। तो ये मुझे लगता है कि बचपन का प्यार ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली, और छः नंबर आप देख सकते हैं, आपको ज़रूर क्लेम करना चाहिए। सिक्स सिक्स की एनर्जी बहुत ही पॉजिटिव मुझे लगती है दोनों कार्ड्स कि पर्सन आपके बिना नहीं रह सकते। इनकी बहुत सारी यादें आपके साथ जुड़ी हुई है और वो यादें मिटाना या आपको भुला देना इतना आसान नहीं रहेगा आपके पार्टनर के लिए। तो ये कहीं ना कहीं अपना घमंड, अपना एटीट्यूड साइड में रखकर अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करने की कोशिश करेंगे आपके लिए। इनके दिल में बहुत प्यार है लेकिन नहीं बताते, ये आपके बिना नहीं रह सकते लेकिन नहीं बताते। तो अभी उनको बताना है कि yes I love you, I miss you, या फिर I want future with you. इस टाइप की फीलिंग्स यहाँ पर मुझे लगती है। पर्सन अगर बुरी तरीके से रिश्ता तोड़कर गए थे तो भी ठीक होते हुए नजर आते हैं। जरूर ये आपको एक्सेप्ट करेंगे। एक्सेप्टेंस, एक्सेप्टेंस की एनर्जी यहाँ पर आई है कि कहीं ना कहीं पर्सन के दिल में पैशन भी है, करेज भी है आपको एक्सेप्ट करने का, या फिर फैमिली के खिलाफ जाकर आपसे शादी करने के बारे में। अगर आप डिवोर्सी हैं, वो जैसे कि सिंगल है या वो मैरिड है, तो इस रिश्ते को निभाने की हिम्मत उनमें है।
ये रिश्ता इतना आसानी से नहीं टूटेगा। देखिए फ्यूचर को लेकर भी बहुत ज्यादा सीरियस होते हुए नजर आते हैं पर्सन। थ्री ऑफ वॉन्ड्स, ये भी आपको क्लेम करनी चाहिए energy. Three of wands, future में सेलिब्रेशन है, फ्यूचर में एक अच्छा वक्त है, फ्यूचर आप दोनों का लिखा हुआ है भगवान ने पहले ही, यूनिवर्स ने इनको आपके तकदीर में लिख कर रखा है, तो कोई भी आकर ऐसे ही आपको अलग नहीं कर सकता। ये पर्सन आपके लिए बने हैं, इसलिए वो आपकी जिंदगी में आए, इसलिए आपके साथ उनकी पहचान हुई, इसलिए दोनों को एक दूसरे से प्यार हुआ, इसकी वजह है। तो ये मुझे लगता है कि यहाँ पर पास्ट लाइफ कनेक्शन दिखाई देता है, यहाँ पर फ्यूचर को लेकर भी पर्सन आपके पार्टनर सीरियस होते हुए नजर आते हैं, आपकी फेवर में डिसीजन लेते हुए नजर आते हैं। तो तीन नंबर लकी है, छह नंबर लकी है, आठ नंबर लकी है, यहाँ पर चौदह नंबर या पांच नंबर आपके लिए लकी है, यहाँ पर छह नंबर फिर से आपके लिए लकी है और यहाँ पर चौदह या पांच नंबर आपके लिए लकी है। छह नंबर दो बार आया है और चौदह नंबर यहाँ पर चौदह और यहाँ पर बारह है, बारह और तीन नंबर की एनर्जी है। तो चौदह एक बार आया है, बारह दूसरी बार यहाँ पर आया हुआ है। राशि की अगर बात करें तो जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस यानी कि मिथुन राशि, तुला राशि, कुंभ राशि, एरीज, लियो, साजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, मकर राशि, वृषभ राशि, कन्या राशि और कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि, जिसमें से लीवो यानी कि सिंह राशि यहाँ पर बहुत ही ज्यादा प्रोमिनेंट मुझे दिखाई देती है। वैसे तो जेमिनाई भी बहुत ही प्रोमिनेंट यहाँ पर है। तो आज का रीडिंग यही कहता है कि आने वाले कुछ हफ्तों में, आने वाले कुछ दिनों में बहुत बड़ा बदलाव आप लोगों की लाइफ में आ सकता है। लव लाइफ में जिस पर्सन के साथ आप रिश्ता चाहते थे, जिस पर्सन के साथ अपने फ्यूचर को लेकर सपने देखे थे, वो आपके पूरे होते हुए मुझे नजर आते। तो क्लेम कीजिए इस रीडिंग को। Thank you all of you, thank you angels and thank you universe.